हेलो दोस्तों आपका स्वागत है बिहार पुलिस एक्जामनेशन 2017 जो 15 अक्तुबर को हुआ उसका कोश्चन है अंसर मैं बताने वाला हूँ तो पहला कोश्चन यह था कि हिंदी भाजा किस लिपी की है तो इसका अंसर होगा देवनागरी देवनागरी इसका अंसर होगा और पिर एक कोश्चन था गंगा हिमाले से निकलती है इसमें कौन सा कारक है तो अपादान कारक होगा इसका अंसर बहुत कोई ने गलत अंसर दिया है और इसका अंसर आपादान कारक होगा और तीसरा कोश्चन यह था कि महानादी पर बना बांध कौन सा है तो महानादी पर बन होता है से वन होता है और फून का फिर पूछा गया था खून का पी a एच्वली क्या होता है तु कूं का पीएच मोरे होता है से वन पॉइंट पूर अगर आपने से वन प्उडब फू लिखा आपका ये अंसर सही होगा और एक कोशन था कि शेर्षा का मखबरा कहां है तो ये शेर्षा का मखबरा जो शासाराम में है बिहार में और फिर एक कोशन था FCI की स्थापना कब हुई तो 1964 में हुई थी FCI की स्थापना पिर question था बिहार से ज़ारकन कब अलग हुआ तो बिहार से ज़ारकन ये तो question बहुत easy था कि बिहार से ज़ारकन November 2000 में अलग हुआ था और फिर एक question था कवी का इस्थिरिलिंग क्या होता है तो कभी का इस्तिलिंक कवित्री होता है बहुत देखे लिखने में बहुत कोई का गड़वड़ी होता है कवित्री ऐसे नहीं लिखते है कोई बड़ी की मात्रा से कवित्री लिख देते हैं तो यह होगा और फिर एक कोशन था कविक यह हो गया फिर तथापी का संधी तथाजि झोड़ अपी होता है तता पी कसंधी विछे तथा आप होता है यह देख लिए हैं यह अगर आपने लिखा सही तो सही होगा फिर एक क्वोषकों पंचायत राज की शुरुवात कब हुई तो पंचायत राज की शुरुवात 1902 में हुई थी और फिर एक math से question था mathematics से था कि x-5 square to 0 तो x command पूछ रहा था तो एक option था बहुत सा चार option जो मिला था तो एक में था 15 और 15-5 होगा यह सही आपका अंसर होगा तो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा वीडियो और भी मैं बनाऊंगा इसी परकार का न्यूज अपडेट करता रहता हूं जौब अलेट के बारे में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें शेयर करें ज